नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Rakesh baloda jhunjhunu पे स्वागत है। तो कल जैसे मैंने आपको बताया था कि जो आपका शेड्यूल है वो जल्दी EMRS की जो साइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पर आपका अपलोड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो EMRS की साइट है E M R S dot tribal dot G O V dot in पर आपका जो ऑफिशियल शेड्यूल था वो जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो EMRS में जो वैकेंसी आई थी दस हज़ार प्लस पोस्टों के लिए, जो आपकी वैकेंसी थी लगभग दस हज़ार प्लस पोस्टों के लिए, तो उनका जो शेड्यूल है वो एग्जाम शेड्यूल जारी कर दिया गया है। कौन सी पोस्ट की एग्जाम कब होगी, तो आपका एग्जाम है वो आपको मैंने कल आपको बता दिया था उसी में कि आपका एग्जाम है वो ऑफलाइन होगा और OMR sheet पे होगा। तो ये आपके लिए सबसे अच्छा है क्योंकि जो प्रत्येक पार्ट को आप, जो पार्ट आप पहले करना चाहते हो उसको आप आराम से देख के कर सकते हो। हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चनों को आप अच्छे से पढ़ें ताकि दोनों लैंग्वेज में आप किसी भी प्रकार का क्वेश्चन है उसको समझ सकें। तो आज अपन बात कर लेते हैं सभी एग्जाम डेट के बारे में। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे प्रिंसिपल की। तो प्रिंसिपल की जो एग्जाम है वो आपकी सबसे पहले सोलह बारह दो हज़ार तेईस को मॉर्निंग शिफ्ट में है कि मैंने आपको कल बताया था कि प्रत्येक दिन दो शिफ्ट होंगी। इसके बाद आप बात करते हैं तो पीजीटी की। तो पीजीटी की जो एग्जाम है वो आपकी सोलह बारह दो हज़ार तेईस को इवनिंग शिफ्ट में है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सोलह तारीख को यानी कि सोलह दिसंबर को आपकी प्रिंसिपल और पीजीटी दोनों एग्जाम है। इसके साथ ही अपन बात करते हैं तो हॉस्टल वार्डन की जो एग्जाम है वो आपकी सत्रह तारीख को मॉर्निंग शिफ्ट में है और जूनियर असिस्टेंट से संबंधित जो एग्जाम है वो आपकी सत्रह तारीख को इवनिंग शिफ्ट में है, यानी कि जूनियर की जो एग्जाम है वो आपकी सत्रह तारीख को इवनिंग शिफ्ट में इवनिंग शिफ्ट में है। इसके साथ अपन बात करें तो लैब अटेंडेंट की एग्जाम है वो आपकी तेईस बारह दो हज़ार तेईस को मॉर्निंग शिफ्ट में। इसको आपको ध्यान में रखना है क्योंकि बहुत सारे लैब अटेंडेंट के हैं। अब जो स्टूडेंट लाइब्रेरियन के एग्जाम का इंतजार कर रहे थे या बहुत सारे स्टूडेंट उनको कन्फ्यूज था कि सर हमारा लाइब्रेरियन का एग्जाम का इसमें क्या शेड्यूल रहेगा, तो उनको बता देते हैं कि जो आपका लाइब्रेरियन के एग्जाम है वो लाइब्रेरियन की एग्जाम आपकी टीजीटी वाले में होगी। किस में होगी? टीजीटी में। और इसका मतलब ये है कि आपकी टीजीटी यानी कि ट्रेनिंग ग्रेजुएट टीचर वाले जो आपने फॉर्म अप्लाई किया था लाइब्रेरियन का, जो आपने लाइब्रेरियन का जो आपने लाइब्रेरियन का फॉर्म अप्लाई किया था उसमें आपने वहां पे आप देख सकते हो ऊपरी ऊपर लिखा हुआ है रिक्वायरमेंट दो हज़ार तेईस टीजीटी टीजीटी, यानी कि आप टीजीटी दो हज़ार तेईस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपका एग्जाम है वो तेईस तारीख को यानी कि तेईस बारह दो हज़ार तेईस को आपका इवनिंग शिफ्ट में एग्जाम होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें आपके लिए ये बेनिफिट रहेगा कि जो आपका नेट लाइब्रेरी साइंस का एग्जाम है वो आपका तेरह बारह दो हज़ार तेईस को है। तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा जो नेट लाइब्रेरी साइंस का एग्जाम है वो और ये एग्जाम आपका दोनों में बहुत डिफरेंस है, यानी कि आपको समय बीच में मिल जाएगा। इसके अलावा आपका जो टीजीटी यानी कि बात कर लेते हैं जो आपका टीजीटी से संबंधित म्यूजिक टीचर की पोस्ट आई थी, उनका एग्जाम आपका तेईस बारह या सॉरी चौबीस बारह दो हज़ार तेईस को मॉर्निंग शिफ्ट में है। अकाउंटेंट से संबंधित जो पोस्ट थी उनका एग्जाम आपका चौबीस बारह दो हज़ार तेईस से है। अब आपके पास कुल समय लगभग है वो आपके पास ये मान के चल सकते हो कि अभी आपके पास एक महीना कम से कम बच गया है, क्योंकि एक महीना आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि थोड़ा सा आपको शेड्यूल बता देते हैं लाइब्रेरी साइंस से जुड़े हुए स्टूडेंट के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे जो एप्लीकेशन पे कोर्स चल रहा था उस कोर्स में आपको पता होगा कि लगभग आपकी एग्जाम ये मान के चलो कि तेईस तारीख को है, तो तेईस तारीख अभी आज आप ये मान के चलो कि लगभग बाईस तारीख हुई है, तो बाईस तारीख से तेईस तारीख के मध्य आपको लगभग तीस दिन आपको देखने को मिल जाएंगे। एक दिन आपका किसी एग्जाम सेंटर पे जाने में या आपको रिलैक्स रहने में लगभग मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप तीस दिन ये मान सकते हैं कि तीस दिन में आप आराम से किसी भी मैटर को, यानी कि जो आपने टॉपिक यानी कि जो आपने टॉपिक है वो पढ़े हैं तो उनको आप तीस दिन में आराम से रिवीजन लगा सकते हो। तीस दिन का आपका शेड्यूल इस प्रकार से रहना चाहिए कि आपको लगभग आप जो एग्जाम है उसमें आपको सफलता मिले, आपको सफलता मिल जाए, क्योंकि लास्ट के तीस और पैंतीस तीस और पैंतीस दिन ऐसे होते हैं जिनमें आप अपना मैटर का रिवीजन लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपके लिए एक शेड्यूल है देखो हमारी तरफ से, कि जो हमारा एप्लीकेशन पे आपको पता है कि जो विभिन्न प्रकार के कोर्स हैं वो भी चल रहे थे, और मैंने एग्जाम का आपको जो बताया था, यानी कि एग्जाम का मैंने आपको जो बताया था वो का वो रहा, मैंने आपको उसी समय बता दिया था कि आपका एग्जाम है वो दिसंबर में होगा, चाहे वो दिसंबर में किसी भी डेट को हो, लेकिन आपका दिसंबर में एग्जाम है। तो आपके लिए समय आपका ये शेड्यूल ये रहेगा कि जो हमारे एप्लीकेशन पे आपके लिए टेस्ट सीरीज चल रही है, यानी कि हमारे जो एप्लीकेशन है उस पर आपके लिए टेस्ट सीरीज चल रही है, मात्र टेस्ट सीरीज का पेमेंट है दो सौ उनचास रुपये। इसमें आपको क्या क्या मिलेगा आपको ध्यान रखना है, क्योंकि लाइब्रेरी साइंस का जो पार्ट है वो लगभग आपका सत्तर परसेंट का रहेगा, यानी कि सत्तर परसेंट से ये मान के चलो कि साठ प्लस बीस लगभग ये मान के चलो कि अस्सी से नब्बे नंबर की जो लाइब्रेरी साइंस होगी। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि लाइब्रेरी साइंस का पार्ट यदि आप अच्छा कर लेते हो तो इसके अलावा आप रीजनिंग यानी कि रीजनिंग को भी आपको अच्छा करना है, लाइब्रेरी साइंस के पार्ट को आप अच्छा कर लेते हो। हिंदी और इंग्लिश में आपको क्या करना है, हिंदी और इंग्लिश में आपको पास मार्किंग है वो लेके आनी है। इसके अलावा आपकी जो रीजनल लैंग्वेज थी, राजस्थान की रीजनल लैंग्वेज आपकी हिंदी रही है, इसके अलावा पंजाबी है उनकी पंजाबी है, तो जिनकी हिंदी है उसको भी पास मार्किंग है। उनमें जो रीजनल लैंग्वेज आपका तीस नंबर का होगा, तीस नंबर में आप दस नंबर हिंदी के, दस नंबर इंग्लिश के, दस नंबर आपकी रीजनल लैंग्वेज के हैं। इनमें चारों में आपको चार चार नंबर आपको कम से कम लेके आने हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि चारों में आपको तीनों में सॉरी तीनों में चार चार नंबर आपको लेके आने हैं, तभी आपका सेकंड जो पेपर है एक सौ बीस नंबर का वो क्या होगा, चेक होगा। एक सौ बीस नंबर में आपको अच्छा स्कोर करते हो तो लगभग ये मान के चलो कि आप एक सौ बीस में से नब्बे और पिचानवे का यदि स्कोर कर लेते हो तो आपका लगभग सिलेक्शन हो जाएगा। इसके लिए आपका महत्वपूर्ण पॉइंट ये रहेगा कि रीजनिंग, रीजनिंग और इसके अलावा जीके आप थोड़ा सा अच्छा कर सकते हो, क्योंकि जीके में आप करंट से संबंधित जो योजनाएं हैं और खेल से संबंधित है तो उनमें आप पढ़ सकते हो कि जैसे अभी वर्ल्ड कप में इंडिया हार गया था, लेकिन वर्ल्ड कप में कितने में अभी तक वर्ल्ड कप जीत चुका है इंडिया, या सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला खिलाड़ी कौन है, सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला खिलाड़ी कौन है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हो। इसके अलावा जो बहुत सारे अन्य गेम्स हैं उनके बारे में आपको पढ़ना करंट से संबंधित। इसके अलावा अपन बात कर लेते हैं कि जो लाइब्रेरियन का, लाइब्रेरियन का लगभग आपका अस्सी नंबर का मैटर रहेगा, जिसमें आपको कंप्यूटर, जिसमें आपका computer plus library science, computer plus library science दोनों रहेगा। तो इसके लिए हमारी टीम ने आपके लिए एक अच्छा शेड्यूल जारी किया है जिसके अनुसार आप अपना अच्छा स्कोर कर सकते हैं, जिसमें लाइब्रेरियन का जो सिलेबस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा ऊपरी ऊपर, जिसको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया गया है। इसके अलावा आपको अच्छा स्कोर करने के लिए, देखो अच्छा स्कोर करने के लिए सबसे पहले आपको टेस्ट पेपर यानी कि टेस्ट पेपर, इसके अलावा आपको old question paper, old question paper चाहे वो किसी भी एग्जाम के हो, जैसे K V S, N V S, R M S S B यानी कि राजस्थान में हुए थे। इसके अलावा अपन बात कर लेते हैं D S S B, triple D S S B, इसके अलावा बिहार यानी कि बिहार या आपका पंजाब या राजस्थान कॉलेज लाइब्रेरियन के संबंधित एग्जाम भी हुए हैं, लेवल का होता है। इसके अलावा आपका इसरो का एग्जाम, इसके अलावा आपका इसरो का एग्जाम, इसके अलावा इसरो के अलावा और भी बहुत सारे जो एग्जाम के पेपर हैं, जैसे तमिलनाडु में, तमिलनाडु में आपका एग्जाम से संबंधित है। तो किसी भी प्रकार के लाइब्रेरियन के एग्जाम है, एक भी पेपर आपको छोड़ना नहीं है, तो सारे के सारे पेपर आपको कहीं से भी मिले पढ़ लेना है। हमारे एप्लीकेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। लगभग छत्तीस पेपर हैं जिनमें लगभग पैंतालीस सौ प्लस क्वेश्चन है। कितने हैं? पैंतालीस सौ प्लस क्वेश्चन। यहाँ से भी आप तैयार कर सकते हो। ये शेड्यूल में आपको क्या क्या मिलेगा, मात्र आपका पेमेंट लगेगा दो सौ उनचास रुपये, जिसमें आपको ई एम आर से संबंधित पचास टेस्ट पेपर हैं, बारह टेस्ट पेपर की फाइल अपलोड कर दी गई है, बाकी जो अड़तीस टेस्ट पेपर बच गए उनकी फाइल जल्द अपलोड कर दी जाएगी। इसके अलावा आपको टॉपिक टेस्ट है, चार टेस्ट पेपर अपलोड कर दिए गए, चारों की फाइल है, और इसके अलावा चार प्लस फाइल हैं जो जिनमें टेस्ट संबंधित क्वेश्चन आपके अपलोड किए गए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगभग हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपको लगभग पैंतालीस सौ प्लस क्वेश्चन है विद आंसर की के, आपको विद आंसर की के मिलेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लगभग सौ सौ क्वेश्चन की दो पीडीएफ है वो आपकी अपलोड कर दी गई है, तो यहाँ से भी आपको अच्छा मिलेगा। इसके अलावा टेस्ट है जो लगभग मोस्ट इंपॉर्टेंट से संबंधित कंप्लीट टेस्ट आपके अपलोड किए गए हैं, जिनमें चौदह टेस्ट हैं, तीन टेस्टों की फाइल है वो आंसर की के साथ अपलोड कर दी गई है, बाकी फाइल भी आपकी अपलोड कर दी जाएंगी। ये कंटेंट आपको मिल जाएगा, इसको आप पूरा पढ़ सकते हैं मात्र तीस दिन में। जो ये लगभग ये मान के चलो कि तीस दिन में आपको प्रवेश क्वेश्चन पेपर है, तो यहाँ पे छत्तीस फाइलें हैं, लेकिन यहाँ पे लगभग आपको दस से पंद्रह पेपर हैं वो और अपलोड कर दिए जाएंगे टीम के द्वारा, तो वो आपको मिल सकते हैं। एप्लीकेशन का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक नहीं मिलता है फिर भी आप यूट्यूब पर यानी कि सॉरी प्ले स्टोर पे आप सर्च कर सकते हो Rakesh baloda jhunjhunu L I S के नाम से, और यहाँ पे जो आपको ये एप्लीकेशन है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो एप्लीकेशन है इस एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करके यहाँ से ये देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल करके आप इसको देख सकते हैं। बहुत सारे इसमें आपको नंबर रजिस्टर्ड करने के बाद बहुत सारी जो फाइलें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल में आप ज्वाइन हो जाएं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, लगभग ये मान के चलो कि कम से कम दो से तीन हज़ार स्टूडेंट है जो टेलीग्राम में ज्वाइन है, तो वहाँ से भी आपको अपडेट मिलती रहती है। Rakesh baloda jhunjhunu के नाम से आप सर्च करोगे तो आपको टेलीग्राम चैनल वहाँ पर दिख जाएगा, वहाँ से आप इसमें ज्वाइन हो सकते हो। इसके अलावा कोई भी आप संबंधित क्यूरी रहती है, सर कुछ पूछना रहता है तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हो। इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हो नब्बे सात नौ जीरो दो तिरासी उन्नीस पे, ताकि आपकी कोई भी क्यूरी रहती है एग्जाम से संबंधित आपको बता दिया जाएगा। टेस्ट सीरीज है, जिन्होंने कोर्स परचेज किया था उनके लिए आपकी फ्री रहेगी, तो वो आप फ्री आप जुड़वा सकते हैं अपना नंबर देके, जिन्होंने कोर्स जो या टीम है वो उनका नंबर जोड़ देगी। इसके अलावा आप ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करें, लगभग तीस दिन का समय है, तीस दिन में आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। जितने भी एग्जाम है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी की एग्जाम डेट आ चुकी है। एडमिट कार्ड जारी होंगे तो आपको बता दिया जाएगा। इससे संबंधित यदि कोई और अन्य जानकारी होगी तो भी आपको सूचना दे दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत।